Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर एट। चैप्टर नंबर कौन सा है ये? चैप्टर नंबर एट है। इसका लेक्चर नंबर वन, जिसमें हम जानेंगे displacement current के बारे में। बच्चा बहुत कंफ्यूज रहता है क्या है ये displacement current, ठीक है, कैसा करंट है, कैसा अजीब सा नाम दे दिया है आगे डिस्प्लेसमेंट। बहुत ही आसान तरीके से समझेंगे, लिखा ही मैंने, इससे आसान नहीं मिलेगा। अब नहीं समझे तो कभी नहीं समझोगे। आओ देखते हैं क्या है ये। चलो तो कहानी की तरह समझेंगे इसको हम लोग। एक कहानी, कहानी कुछ ऐसी है। चैप्टर फोर, कुछ याद है क्या तुम लोगों को? चैप्टर फोर, चैप्टर फोर में एक चीज हमने पढ़ी थी। क्या पढ़ा था हमने? पढ़ा कि इलेक्ट्रिक करंट मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है। याद आया? एक वायर से जब करंट जाता है उसके आसपास क्या बनती है? Magnetic field. तो साफ साफ लिखा हुआ है इलेक्ट्रिक करंट मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है। किसने बताया? एम्पेयर्स सर्किटल लॉ ने। क्या ये याद है? नहीं याद है, थोड़ा सा बताता हूं। Mu naught I equal to close integration of B dot dl. उम्मीद करता हूं याद आ गया होगा। और दो करंट कैरिंग वायर एक दूसरे पर मैग्नेटिक फोर्स लगाते हैं। याद आया? दो वायर ऐसे रखे हुए हैं साइड बाय साइड में, है ना। जब सेम डायरेक्शन में करंट जाती है तो ये इसको इधर खींचता है, ये इसको, मतलब ये इसको इधर खींचता है, ये वाला वायर इसको इधर खींचता है। बात समझ में आई? तो ये फोर्स कौन सी थी? This is the magnetic force. बहुत कायदे से समझना, ये कौन सी फोर्स है? Magnetic force. तो एक वायर में करंट जाएगी तो उसके आसपास क्या पैदा हो रही है? मैग्नेटिक फील्ड। और वो मैग्नेटिक फील्ड फोर्स लगाती है और दो वायर्स को पास में खींचती है अगर ऐसी सिचुएशन होती है। अच्छा हाँ, करंट अगर उल्टी बहे, एक में इधर एक में इधर, तो याद होगा रिपल्सन लगता है। तो सीधी सी बात यह है, अगर याद नहीं है तो याद करने की कोशिश करो, पुराने नोट्स उठा लो और देखो एम्पियर सर्किटल लॉ क्या था। ठीक है, सीधा कॉन्सेप्ट क्या है? इलेक्ट्रिक करंट मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है। दूसरा, चैप्टर सिक्स में हमने क्या पढ़ा कि magnetic field changing with time. अगर कोई मैग्नेटिक फील्ड समय के साथ बदल रही हो, कम ज्यादा हो रही हो, ठीक है, लिखा है इसलिए मैंने ब्रैकेट में, जो मैग्नेटिक फील्ड समय के साथ बदलती है वो इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा करती है। कुछ बच्चे कहेंगे सर इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं ईएमएफ पैदा करती है। बिल्कुल सही, वो ईएमएफ ही पैदा करती है। जरा उसका रूप देखते हैं हम लोग, ठीक है ना। फैराडे लॉ को एक्चुअल समझें अगर हम लोग क्या है, तो हम लोगों ने इलेक्ट्रिक फील्ड के उस टर्म में कॉन्सेप्ट पढ़ा था E equal to dV upon D R, यहां माइनस था तो माइनस का साइन यहां पे इसलिए नहीं लगाया, माइनस का कुछ सिग्निफिकेंस था कि जो पोटेंशियल ग्रेडियंट है ई की डायरेक्शन में डिक्रीज करता है। जरा ये देखो, this is electric field, ये क्या है? ओके, अब मैं इसको dr को इधर ले आऊं और इंटीग्रेट कर दूं, इस dr को यहां शिफ्ट करूं और दोनों तरफ क्या कर दूं, इंटीग्रेट कर दूं, तो यहां क्या आ जाएगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। क्या आ गया ये, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, और ये आ गया E dot dl। Potential actually है क्या? पोटेंशियल इज, यहां पे V लगा लूं, ठीक है ना, ये पोटेंशियल जो है एक्चुअली क्या है, ईएमएफ का तो रूप है। अगर, अ, एसी पढ़ रखा है अच्छे से तो हम लोग V और E को अल्टरनेटली यूज करते हैं। यही V E के बराबर हो जाता है कब, कब, जब हम लोग क्या ना सर्किट से करंट ड्रॉ नहीं करते तो हमारा ईएमएफ V के बराबर हो जाता है। यानी V और E एक ही चीज है, एक ऐसी एनर्जी है जो कि इलेक्ट्रॉन को ड्राइव करती है, इलेक्ट्रॉन को चलाने में हेल्प करेगी, तो करंट हो गई, करंट पैदा होने लगती है। बात समझ में आ रही है? तो बिल्कुल सही हो बच्चों, तुम लोग, तुम लोग यही पढ़ते आते हो कि मैग्नेटिक फील्ड जब चेंज होती है तो क्या पैदा होती है, ईएमएफ। तुम लोग क्या पढ़ते हो, ये पढ़ते हो कि व्हेनेवर there is, यानी कि ये वाली चीज तुम पढ़ते हो E is equal to minus of, ठीक है, d phi by D T, और ये डी फाई क्या है, B, magnetic flux. Flux पता है ना क्या होता है, number of electric field lines linking with the surface, किसी सरफेस से कितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइन लिंक कर रही हैं। ये सब बातें अगर बच्चों भूल गए हो तो फिर से कह रहा हूं, वीडियो यहां पॉज कर दो, छोड़ दो और ये कॉन्सेप्ट उठा के एक बार पक्के से रिवाइज कर लो, ठीक है। अब देखो क्या हो गया, यानी एक बात क्लियर हो गई ना। अब मत कहना कि ईएमएफ पैदा करती है, वो इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा करती है, यानी कि अगर मैग्नेटिक फील्ड समय के साथ बदल रही है, बदलती हुई मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है ना। देखो यहां समझो बात को, यहां इलेक्ट्रिक करंट जो था बदल नहीं रहा था, ठीक है, तब भी मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रही थी। लेकिन इसके लिए हमें क्या चाहिए, मैग्नेटिक फील्ड का बदलना जरूरी है, वेरिंग। बदलने के लिए शब्द क्या इस्तेमाल होता है, वेरिंग, ठीक है ना, जो समय के साथ बदल रहा है। तो क्या पैदा हो रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड। यहां तक कहानी क्लियर है, ओके। अब साइंटिस्ट ने सोचा कि क्या इसका उल्टा भी सच होता है। किसका उल्टा, इस वाले पॉइंट का भैया। वो कह रहा है मैग्नेटिक फील्ड बदलती है तो इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा हो रही है, तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड बदले तो क्या वो मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगी। सोचना जरा बात को, हम लोगों ने अभी तक क्या पढ़ा है, मैग्नेटिक फील्ड बदलती है तो इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा हो रही है, समझाया मैंने इसको, जिसको तुम लोग ईएमएफ बोलते हो। अब इसका उल्टा सोचा जा रहा है कि अगर यार ऐसा होता है ना, पता है ना नेचर में दो चीजें अपोजिट होती हैं, अगर ऐसा होता तो उसका उल्टा भी होना चाहिए। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड बदले तो क्या मैग्नेटिक फील्ड पैदा होगी? साइंटिस्ट सोच रहे हैं, मैक्सवेल भैया कह रहे हैं, क्या नाम है इनका पूरा, जेम्स क्लर्क मैक्सवेल। ये क्या कह रहे हैं, हाँ भाई हाँ, इन्होंने ढूंढ लिया, फटाक से बोल दिया, हाँ भाई हाँ, इलेक्ट्रिक करंट ही नहीं, बल्कि टाइम वेरिंग, समय के साथ बदलती हुई इलेक्ट्रिक फील्ड भी मैग्नेटिक फील्ड पैदा करती है। यहां हमने क्या पढ़ा कि इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर रही है, फिर आगे देख लिया बदलती हुई मैग्नेटिक फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा कर रही है। अब सवाल उठ रहा है कि क्या ये छठा वाला पॉइंट रिवर्स हो सकता है? मैक्सवेल ने कुछ कर दिया, क्या कर दिया देखेंगे अभी। इन्होंने कुछ कर दिया लैब में और कह दिया कि हाँ, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड को बदलता बदला जाए, मतलब बदलती हुई एक जैसी ना रहे, तो ये मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर सकती है और करती है। बात समझ में आई? साइंटिस्ट सोच ही रहे हैं, जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने अपना काम कर दिखाया। उम्मीद कर रहा हूं यहां तक बात समझ में आ गई होगी। कहां की लड़ाई चल रही है? इन दो बातों की लड़ाई चल रही है। ये हम लोग प्रूफ कर चुके हैं पहले, अब कहानी इसकी आ रही है। तो देखो ये जो मैक्सवेल ने कहा ना कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड बदले तो मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो जाती है, कैसे कह दी इन्होंने ये बात, आओ समझते हैं। तो लोगों ने पूछा बताओ कैसे, फिजिक्स है ना, ऐसे नहीं मानती फिजिक्स, फिजिक्स कहती है दिखाओ, प्रूफ करके दिखाओ। तो देखो मैक्सवेल ने क्या कहा, आओ सुनाओ diplacement current की कहानी। यहां से स्टार्ट होती है हमारे diplacement current की कहानी। क्या है ये diplacement current? पीछे वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया अगर अच्छे से तो मैं इसको आगे बढ़ाता हूं अब मैं। तो देखो यहां पर सिंपल सा कॉन्सेप्ट क्या था, थोड़ा सा यहां समझते हैं। अच्छा वहां पे भी आते हैं। मैक्सवेल क्या कह रहे हैं, सुनो भैया कहानी। मैक्सवेल ने कहा जब मैं एक्सपेरिमेंट कर रहा था, जिसका फिगर बगल में है, देखो फिगर भी दे दिया इन्होंने, तो मैग्नेट आ, कर रहा जिसका फिगर बगल में है, तो मैग्नेटिक नीडल, मैग्नेटिक नीडल सब लोग जानते होंगे क्या होती है, कैपेसिटर के बीच में भी हिल रही थी। बात समझना इसका मतलब क्या हुआ, ठीक है, बैटरी को ऑन करते ही स्टार्टिंग में, बाद में नहीं, ठीक है। ये जो पॉइंट यहां तक, अभी यहां तक ले लो केवल। वो क्या करते हैं, जैसी बैटरी को ऑन करते हैं, अच्छा देखो जैसी बैटरी को ऑन किया तो यहां तो करंट जा रहा है, तो यहां तो हम सबको पता है भाई क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड है यहां पर, यहां सबको पता है मैग्नेटिक फील्ड है। यहां पर अगर तुम कंपास रख दो वो हिलेगा। क्या कैपेसिटर के बीच में कभी कोई करंट होता है क्या? नहीं होता, हमें अच्छे से पता है। लेकिन वो क्या कह रहे हैं, जैसे ये जो निडल यहां से ऐसे दिखा दी है, इस निडल को यहां बीच में रखते हैं तो ये निडल ऐसे ऐसे हिलने लगती है। अब यहां तो कोई करंट नहीं है, सर्किट टूटा हुआ है। अगर करंट नहीं है तो बी भी नहीं होना चाहिए, लेकिन यहां पर बिना करंट के ही बी है, बिना करंट के ही बी है। तो दिमाग लग रहा है, काफी इलेक्ट्रिक फील्ड वगैरह सब कुछ, कैपेसिटर सब सारी कहानी हो चुकी है। हमको एक चीज बहुत अच्छे से पता है कि शुरुआत में क्या होगा। देखो यहां पर मैंने इसलिए एक बात लिखी हुई है, बैटरी को ऑन करते ही स्टार्टिंग में, बाद में नहीं, जैसे ही ऑन किया तो देखो ऑन करते ही क्या होगा, चार्ज बढ़ेंगे, पहले एक चार्ज, फिर दो चार्ज, तीन चार्ज, चार चार्ज। जैसे जैसे उसके ऊपर प्लेट के ऊपर चार्ज बढ़ रहे हैं, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी, है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रांग होती चली जाएगी <coughs> यानी कि वेरिंग पहले कम थी, एक चार्ज की वजह से थोड़ी होगी, दो चार्ज की वजह से थोड़ी और ज्यादा, तीन चार्ज की वजह से और ज्यादा, चार चार्ज की वजह से और ज्यादा, यानी कि यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड बदल रही है। इस हिस्से में कैपेसिटर के बीच में अगर कोई चीज बदल रही है तो वो क्या बदल रही है, इलेक्ट्रिक फील्ड। और एक बारी जब करंट कांस्टेंट हो गया, इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट हो जाएगी, है ना। जब करंट कांस्टेंट हो गया, यहां पे चार चार्जेस एक साथ हैं, लगातार हैं, तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी, तब निडल नहीं हिल रही है। यानी कि एक चीज ये समझ में आ गई क्लियर कट कि जब इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ रही थी तब ये निडल हिल रही थी। खूब अच्छे से मैक्सवेल ने इस एक्सपेरिमेंट को करके देख लिया। अब देखो वो क्या कह रहे हैं, इसलिए उन्होंने स्पष्ट बोल दिया बैटरी को ऑन करते ही स्टार्टिंग में, बाद में नहीं। इसका मतलब क्या कह रहे हैं, इसका मतलब वहां पर मैग्नेटिक फील्ड है लेकिन कैपेसिटर के बीच में, साफ साफ कह रहा है अगर नीडल हिल गई है तो वहां मैग्नेटिक फील्ड है, प्रूफ, लेकिन कैपेसिटर के बीच में करंट नहीं है। साफ कह रहा है कैपेसिटर के बीच में ये करंट, ठीक है ना, ये देख लो ये वाला करंट तो यहां है ही नहीं। तो ये कैसे पॉसिबल है, कैसे पॉसिबल है? इसका मतलब साफ है कि वहां पर जो टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसका मतलब साफ साफ कह रहा है कि कैपेसिटर के बीच में जो टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड, समय के साथ बदलता हुआ इलेक्ट्रिक फील्ड है, वो एक किसी ना किसी टाइप से एक इलेक्ट्रिक करंट पैदा कर रही है, कर रही है, हमें नहीं पता अभी। और जो करंट पैदा कर रही है वो मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर रही है, यानी कि यहां पे जो करंट पैदा हो रही है किसकी वजह से, टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से। ये टाइम वेरिंग फील्ड एक करंट पैदा कर रहा है, और ये करंट, क्योंकि हम लोग अभी तक करंट के टर्म में ही किसको समझ रहे थे, मैग्नेटिक फील्ड को। अभी तक वायर के अंदर करंट चलती है और क्या बनती है, मैग्नेटिक फील्ड बनती है। तो यहां पर एक बात बोल दी इन्होंने कि पक्का वहां पे कोई करंट बन रही है जो क्या पैदा कर रही है, मैग्नेटिक फील्ड। बट बच्चों देखो रियलिटी यहां साफ साफ दिखाई दे रही है, इस मैग्नेटिक फील्ड को पैदा करने के लिए मेन कारण कौन है, टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड। कहानी क्लियर है, ठीक है। इसी करंट को displacement current कहा गया। अब देखो यहां पर इस करंट को मैं बोल दूं अगर आईसी, कंडक्टिंग करंट, वो करंट जो वायर में है, और यहां पर कौन सा करंट, क्या नाम दूं, क्या नाम दूं इस करंट को, उनको नहीं पता। उन्होंने कहा यहां पर कोई ऐसी करंट है जिसने इस करंट को डिस्प्लेस कर दिया है, इस करंट को हटा करके कुछ बन गई है यहां पर, तो उन्होंने इसका नाम दे दिया displacement current.
लेकिन उन्होंने एक चीज देखी, जितना निडल यहाँ हिल रही थी, जितना इफेक्ट यहाँ आ रहा था, उतना ही इफेक्ट ये वाला फील्ड भी कर रही थी। यानी कि ये जो आईसी था ये बिल्कुल आईडी के इक्वल था, जितना पावरफुल ये उतना ही ये, दोनों के इफेक्ट इक्वल आ रहे थे। तो यहाँ पे इन्होंने एक बात स्पष्ट कर दी कि इसी करंट को इन्होंने क्या नाम दे दिया, displacement current. सीधी सी बात है, वहाँ पे क्या बोले हम कहें यहाँ पर एक ऐसी करंट है जो इस करंट को डिस्प्लेस कर रही है, इसको हटा करके खुद आ जा रही है और इसके बराबर काम कर रही है। ये बात क्लियर हो गई है। तो नाम पड़ गया displacement current, भाई उस एक जगह इसको हटा करके खुद बनने लगी है। Displacement current नाम से ही समझ लो, एक करंट को हटा करके कोई दूसरी करंट बन गई है, सेम काम वही सारे कर रही है, तो इस करंट का नाम क्या पड़ गया, displacement current. क्लियर है? ओके, डेरिवेशन। तो देखो यहाँ पे हम लोगों ने एक चीज डेरिवेशन करते हैं, अब बात को थोड़ा समझेंगे, ठीक है। Displacement current का डेरिवेशन, क्योंकि विदाउट प्रूफ कोई चीज होती नहीं है हमारे पास फिजिक्स में, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या है, ये प्लेट है, यहाँ पे शुरुआत में क्या है, फील्ड धीरे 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 बढ़ रही होगी। तो पहले हम बात कर लेते हैं इस आईसी की, कंडक्शन करंट की। तो हमको एक चीज बहुत अच्छे से पता है, जो, आ, वाली इक्वेशन थी हमारे पास, कौन सी equation, Ampere circuital law, IC और या मैं बोलूं म्यू नॉट आईसी, इसकी वैल्यू क्या होती थी, बी डॉट डी एल, और मैं कह सकता हूं आईसी इक्वल टू कितना हो जाएगा, one upon mu naught B dot D L. Clear है बात ये? आईसी की वैल्यू क्या हो गई, one upon mu naught B dot D L. अब बात समझना, ये तो बात क्लियर थी, स्पष्ट थी, यहां पर हमें कुछ करने की जरूरत नहीं थी। बात आती है कि आखिरकार मैं यहां पे कितना करंट लूं, कैसे क्या मान के चलूं। तो देखो यहां पे जो करंट पैदा हो रही है वो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से पैदा हो रही है, और यहां पर कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लिंकअप हो रही है, तो मैं यहां पे जिक्र कर लूंगा किसका, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का, इस एरिया से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड निकली। तो दूसरा मैंने यहां पे जो कैलकुलेट करी, यहां पर मैंने कहा जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स, ठीक है, इस कैपेसिटर से, बात समझना जरा कैसे आया, अभी तो हम लोग डायरेक्ट पढ़ रहे हैं जो उन्होंने डराइव किया, उन्होंने हमको बात बताने की कोशिश की, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रही है, तो जाहिर सी बात है फ्लक्स का जिक्र करना पड़ेगा कि number of electric field lines कितनी निकली। तो कितनी निकलेंगी हमको बहुत अच्छे से पता है, ई डॉट ए निकलेंगी। इसको अगर मैं खोल दूं ई डॉट ए को, तो ई का फॉर्मूला क्या होता है, one upon four pi epsilon, ठीक है, बीच की दूरी कुछ होगी आर, उसको हम आर स्क्वायर बोल देते हैं, और चार्ज टोटल मान लेते हैं उसके ऊपर कितना टोटल, क्यू चार्ज, जो चार्ज यहाँ पे इकट्ठा हो पा रहा है, ठीक है ना, और इंटू ए। इसको अगर मैं ओपन करता हूं तो देखो वैल्यू क्या आ जाएगी, फोर पाई आर स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा, Q upon epsilon four pi R square, ये क्या हो गया, area of capacitor dot A, A से ए कट गया, वैल्यू क्या आ गई <clears throat> क्यू अपॉन एप्सिलॉन, और यहां पर क्या है ये फाइव। यहां तक बात समझ में आई, flux equal to Q upon epsilon, ये तो हम सब लोग बात जानते हैं। तो यहां पर इन्होंने क्या क्या कि क्या क्या इन्होंने सोचा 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 कि करंट क्या होता है, rate of change of charge, है ना, आई क्या होता है D Q by D T, this is I, है ना। तो इन्होंने कहा कि अगर मैं दोनों को इसको डिफ्रेंशिएट कर दूं यहां पर d phi E upon D T that's equal to D Q upon D T, ठीक है, D Q upon D T, और साथ में क्या है ये एप्सिलॉन है। तो जरा गौर से देखो बच्चों, ये क्या बन गया है यहां पर, ये बात समझ में आ रही है, ये क्या बन गया है, ये क्या बन गया है, ये क्या बन गया है, D Q upon D T, rate of change of charge, यानी कि यहां पर जो चार्ज किस रफ्तार से चेंज हो रहा है, तो उन्होंने इसको कहा आईडी, क्या नाम दिया इसका, उन्होंने इसको नाम दिया आईडी, displacement current. क्या नाम दे दिया उन्होंने इसको, displacement current, I D upon epsilon, this is equal to d phi E upon D T. यानी कि एक बात स्पष्ट कर दी, ये displacement current का कारण कौन है, rate of change of electric flux. फिर से देखो, rate of change of electric flux, इसको अगर मैं कायदे से लिख दूं यहां पर तो I D की वैल्यू क्या हो गई, एप्सिलॉन को इधर शिफ्ट कर दूं, epsilon d phi E upon D T, यानी कि rate of change of electric flux, rate of change of electric flux, what is this, this is rate of change of electric flux. तो उन्होंने कह दिया कि भैया देख लो, फ्लक्स चेंज होगा और उसी हिसाब से मेरे पास क्या बनेगा, displacement current बन जाएगा। बात समझ में आ गई। अच्छा, उन्होंने क्या कहा, देख सकते हैं हम लोग यहां पर, ठीक है, कि जैसे जैसे फ्लक्स चेंज होगा वैसे वैसे क्या बन जाएगा, यहां पर ये, यहां पर ई जा रहा है, ठीक है ना, ये यहां पर क्या जा रहा है, ई है, ठीक है, और <clears throat> वो अपने आसपास क्या सर्कल में क्या पैदा कर रहा है, आईडी पैदा कर रहा है। अब देखो जरा यहां पर ये क्या चीज है कि आ, ठीक है, ये आईडी आ गया। उन्होंने क्या देखा कि आईसी जो कंडक्टिंग करंट है और जो दिस displacement current है, इन दोनों का इफेक्ट सेम है। यानी कि उन्होंने कहा इस पूरे सर्किट में, इस पूरे सर्किट में करंट टोटल कितनी हो गई, IC plus ID equal to total current I.
मान लें इसको, <clears throat> ठीक है, IC plus ID equal to total current I हो गया है। तो देखो जरा बच्चों यहां पर गौर करना यहां पर एक चीज कि ये देखो, आ, इन वायर, वायर के अंदर आईडी कुछ है क्या? वायर में तो आईडी होगी नहीं ना, आईडी केवल कहां मौजूद है? कैपेसिटर के प्लेट के बीच में। In wire IC plus zero equal to IC, यानी कि टोटल करंट जो है आईसी के बराबर है। बिटवीन कैपेसिटर ये वैल्यू जीरो हो गई इस बार, और केवल क्या मौजूद है? आईडी मौजूद है, ये आई के बराबर होगी। तो हम देख सकते हैं जो टोटल करंट है या तो वो आईडी के बराबर है या वो आईसी के बराबर है, डिपेंड करता है कि करंट कहां पर है, वायर में है या कैपेसिटर के बीच में। तो हम यहां पर कहते हैं आईसी इक्वल टू आईडी, दोनों करंट क्या है? इक्वल है और इनका इफेक्ट भी बराबर देखा गया है। तो यहां से हम एक चीज क्या डिराइव कर सकते हैं, मैक्सवेल ने कहा कि एम्पियर के जो एम्पियर ने जो इक्वेशन दी है गलत नहीं है, उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर लें, वो हमारा काम हो जाएगा। तो जो इसकी इक्वेशन थी, क्या थी equation? B dot D L equal to mu naught I. अब ये जो आई है, ये आई किसके बराबर है? आई सी प्लस I D के बराबर है। तो इसको मैं थोड़ा सा यहां लिख लूंगा I C plus I D, clear है? तो देखो यहां पे इक्वेशन क्या बन गई मेरे पास, mu naught I C plus I D की वैल्यू, I D की वैल्यू ये रही epsilon D phi E upon D T, B dot D L. Phi E को हम लोग खोल के भी लिख सकते हैं, E dot A. Phi E को क्या लिख सकते हैं खोल के, ई डॉट ए। देखो यहाँ पे थोड़ा सा इसको, वैसे तो मेन इक्वेशन मेरे पास ये आ गई है, इसको मैं ब्रैकेट में बंद करूंगा ये, ठीक है। इसको थोड़ा सा और अगर खोल के लिख दें तो खोल के कैसे लिख सकते हैं इसको, mu naught I C plus epsilon D E A upon D T. तो देखो गौर से देखो, गौर से देखो, गौर से दिखाई दे रहा है, गौर से देखो, गौर से दिखाई दे रहा है। ये देखो rate of change of electric field, rate of change of electric field create B magnetic field, rate of change of electric field Rate of change of electric field क्या पैदा कर रही है? Magnetic field. तो मैक्सवेल तो भैया अपनी बातों को साबित कर दिए कि जो टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इलेक्ट्रिक करंट पैदा कर रही है, जो कि मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर रही है। प्रूफ कर दिया। displacement current समझ में आया? सिर्फ क्या है displacement current, ये हट करके जो यहां बीच में आ गई वो displacement current है, और यहां पे बाकायदा उसको प्रूफ किया गया, और इसी को कहा जाता है एम्पियर Maxwell equation. इसी इक्वेशन को क्या कहा जाता है? मैक्सवेल एम्पियर इक्वेशन कह लो, एम्पियर Maxwell equation कह लो, या मॉडिफाइड एम्पियर इक्वेशन कह लो, या मॉडिफाइड एम्पियर लॉ कह लो। बहुत सारी बातें होती हैं। बात समझ में आ रही है? बस यही था। कुछ न्यूमेरिकल्स आएंगे इसके ऊपर जो पूछे जाते हैं, बड़े कॉमन से न्यूमेरिकल हैं, इसको हम डिस्कस करेंगे बाद में, हो सकता है नेक्स्ट लेक्चर में। तो ये कहानी थी हमारे पास किसकी? displacement current की। उम्मीद कर रहा हूं यहां तक बातें क्लियर हो गई होंगी। चलो अब displacement current प्रूफ करने के बाद मैक्सवेल यहां रुके नहीं, उन्होंने कहा देखो बच्चों, जो तुम सब लोग ट्वेल्थ पढ़ रहे हो, ठीक है, वन से लेके सेवन चैप्टर तक तुमने जितना कॉन्सेप्ट पढ़ा, इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड, ईएमआई, जो भी कुछ तुमने पढ़ा है, इतना सारा फॉर्मूला याद किया है, बेसिक बेसिक से फॉर्मूले याद कर रखे हैं, मैं तुमको वो सारी चीजें सिर्फ चार फॉर्मूले दे करके क्लियर करा दूंगा। तो वो कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, मैक्सवेल ने कहा कि मैं चार फॉर्मूले दे रहा हूं, दे क्या रहा हूं, चुन रहा हूं एक्चुअली, ठीक है, और ये चार फॉर्मूले अब तक की physics chapter number one to seven, अब तक की फिजिक्स मतलब चैप्टर नंबर वन टू सेवन के सारे कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर सकते हैं, जितने भी कॉन्सेप्ट है वो सब एक्सप्लेन हो जाएंगे। तो जो मैं चार फिजिकल क्वांटिटी लूंगा, वो कह रहे हैं कि जो मैं चार फिजिकल क्वांटिटी लूंगा एक्सप्लेन करने के लिए, वो कौन-कौन सी होंगी? एक तो वो लेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड, एक लेंगे मैग्नेटिक फील्ड, एक लेंगे करंट और एक लेंगे करंट डेंसिटी, ठीक है। इनको बस लेकर के इक्वेशन बना देंगे वो, और वो चार इक्वेशन तुम्हारी सारी फिजिक्स जो अब तक की थी उनके बेसिक कॉन्सेप्ट हमारे क्लियर हो जाएंगे, छोटे मोटे डेरिवेशन उसके ड्राइव कर सकते हैं। और इन इक्वेशन को तुम लोग मेरे नाम मतलब Maxwell equation के नाम से जानोगे। देखो भाई कह रहे हैं इन इक्वेशन को तुम लोग कैसे पढ़ोगे, Maxwell equations, मैक्सवेल ने दी थी इक्वेशन ये। तो आओ देखते हैं क्या है Maxwell equation. सबसे पहली इक्वेशन उन्होंने ली गॉस लॉ फॉर इलेक्ट्रिसिटी। तो क्या है गॉस लॉ फॉर इलेक्ट्रिसिटी, हम सब लोग जानते हैं, बहुत अच्छे से पढ़ा है हम लोगों ने, बहुत अच्छे से जानते हैं इस इक्वेशन को, ठीक है ना। E dot D S equal to Q upon epsilon, इसका इंटीग्रेट करेंगे, close integral of E dot D S equal to Q upon epsilon. This indicate that, ये चीज इंपॉर्टेंट है, क्या बता रही है ये, Q and E are coexist.
मतलब अगर Q है तो बोलना नहीं है, E होगा पक्का, चार्ज है तो E पक्के से होगा। पहली इक्वेशन है गॉस लॉ ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, एक तो इन्होंने ये ले ली मैक्सवेल ने, Q है तो E पक्का होगी, बोलने की जरूरत नहीं है, और अगर E है तो Q पक्का होगा, बोलने की जरूरत नहीं है। बात समझ में आ गई? तो अंडरस्टूड है ये, यहां कुछ करने की जरूरत हमको नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं क्या बोल रहे हैं वो, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं वो कि Gauss law for magnetism, Gauss law को इन्होंने मैग्नेटिज्म में डाला। This indicates that magnetic field is a continuous loop and north and south pole can not be separated और एब्सेंस ऑफ मैग्नेटिक पोल्स, ठीक है ना, इनको हम लोग सेपरेट नहीं कर सकते हैं। क्या मतलब है इसका? एक पहला पॉइंट तो ये हो गया, दूसरा पॉइंट क्या बोल रहा है, क्लोज इंटीग्रल की वैल्यू जीरो आती है, ये तभी संभव हो सकता है। इस पॉइंट को ऐसे समझें, क्लोज इंटीग्रल करते हैं वैल्यू जीरो आ रही है, क्यों? ठीक है ना, हमको पता है ना, जैसे कि हम लोग जब फ्लक्स निकालते हैं, क्या निकालते हैं, फ्लक्स। अगर किसी क्लोज सरफेस है, यहां पर एक टू क्यू रखा है, एक माइनस टू क्यू रखा है, तो जितना फ्लक्स यहां से बाहर जाएगा उतना ही फ्लक्स यहां से अंदर आ रहा है, तो टोटल फ्लक्स की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। और क्योंकि नॉर्थ और साउथ पोल हमेशा साथ में ही एग्जिस्ट करते हैं, नॉर्थ और साउथ पोल हमेशा साथ में ही एग्जिस्ट करते हैं, तो अगर यहां नॉर्थ साउथ है तो यहां नॉर्थ भी होगा। जितना फील्ड यहां से बाहर जाएगा उतना फील्ड यहां से मैग्नेटिक फील्ड अंदर आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, इसका जो वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। तो इससे क्या मतलब निकालना है, ये जो इंग्लिश वर्ड लिखी हुई कई बार बच्चों को ये भी समझ में नहीं आता, तो ये मतलब निकालना है, दोनों पोल एक साथ एग्जिस्ट करें या करते हैं, सॉरी, दोनों पोल एक साथ एग्जिस्ट करते हैं, और हम कह सकते हैं कि magnetic field line closed loop में होती है, magnetic field line closed loop में। भाई जब दोनों पोल एक साथ एग्जिस्ट करेंगे तो हमेशा एक क्लोज लूप में बनके रहेंगी। यही वजह है क्लोज लूप का मतलब एक तरफ से निकलती है तो दूसरी तरफ आगे घुसना पक्का तय है इसका, तभी तो इसका जो क्लोज इंटीग्रेशन है यानी कि फ्लक्स जो है वो क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, ठीक है। मतलब लाइंस ना कहीं से शुरू होती हैं और ना कहीं खत्म होती है, यानी कि इस इक्वेशन से देखो कितनी बातें क्लियर हो रही हैं। दोनों पोल, दोनों पोल एक साथ एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। एब्सेंस ऑफ, एक्चुअली मैग्नेटिक ना होकर के यहां आना चाहिए था, एब्सेंस ऑफ monopoles. Mono मतलब सिंगल पोल नहीं एग्जिस्ट करता है, ठीक है ना, इनको सेपरेट नहीं कर सकते, या फिर ये कह लें कि एब्सेंस ऑफ मोनोपोल्स, एक सिंगल पोल एग्जिस्ट नहीं करेगा। बात समझ में आ गई? तो क्लोज इंटीग्रेशन की वैल्यू जीरो आ जाती है, फ्लक्स की वैल्यू जीरो आती है। क्या क्या बातें यहां से इससे हमें समझनी है और इससे क्या बातें निकलती हैं, इसका मतलब ये है। बात क्लियर हो गई। आगे नेक्स्ट कह रहा है फैराडे लॉ। तीसरा इन्होंने जो कॉन्सेप्ट लिया वो हमारे पास क्या था, Faraday law of electromagnetic induction. EMF जो प्रोड्यूस होगा वो rate of change of magnetic field. अभी अभी इस ई को मैंने पीछे पीछे किसमें प्रूफ किया था, याद है? ये इस तरह से ये जो ई था इसको मैं किसमें ले आया था, वी की टर्म में, यानी we electric field, ठीक है ना। तो इस ई को मैं क्या लिख सकता हूं, E dot phi D L, यानी कि रेट ऑफ, यहां से क्या चीज मिलके आ रही है, दिस, देखो ये, ये यहां से क्या निकल के आ गया, rate of change of magnetic field, है ना, rate of change of magnetic field, Faraday law हम लोग पढ़ते थे ईएमएफ। तो अब क्या समझ लें इसे, rate of change of magnetic field produce, क्या प्रोड्यूस करेगी, इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या प्रोड्यूस करेगी, electric field. Rate of change of magnetic field क्या पैदा करेगी, इलेक्ट्रिक फील्ड। और displacement current से हमने क्या प्रूफ किया, rate of change of electric field, यहां rate of change of B क्या पैदा कर रही है, E. Rate of change of B क्या पैदा कर रही है, ई। और अभी हमने पीछे क्या पढ़ा था, rate of change of E क्या पैदा करता है, बी। वही चौथी इक्वेशन इन्होंने यहां से उठाई, क्या उठाई, मैक्सवेल की मॉडिफाइड एम्पियर्स लॉ या एम्पियर मैक्सवेल लॉ को उठा लिया इन्होंने यहां पर, और ये वाली इक्वेशन हमारे पास आ जाती है यहां पर, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं यहाँ पर B dot D L equal to, यही तो अभी पीछे प्रूफ किया था, rate of change of electric field क्या पैदा करती है, magnetic field. Rate of change of magnetic field क्या पैदा करती है, इलेक्ट्रिक फील्ड। यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड को बनाएगी अगर बदल रही है, और मैग्नेटिक फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड को बना रही है, और इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड को बनाती है। यानी कि ये दोनों एक साथ कोएग्जिस्ट करते हैं अगर ये दोनों की दोनों टाइम वेरिंग हैं, समय के साथ लगातार बदल रही हैं, तो इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड को बनाती है और मैग्नेटिक फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड को बनाती है। और यही तो देखो वेव्स हैं, वेव्स में इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड एक साथ पाई जाती हैं। क्यों? रीजन समझ में आ रहा होगा। इलेक्ट्रिक फील्ड जब बदलती है तो मैग्नेटिक फील्ड बना देती है, मैग्नेटिक फील्ड जब बदलती है तो इलेक्ट्रिक फील्ड बना देती है। तो समझेंगे भी उसको भी हम लोग। तो फिलहाल मेरे पास ये क्या थी, चार मैक्सवेल की इक्वेशन जो हमें समझनी थी। क्या बताती है equation? This equation shows and relate that changing electric field create magnetic field.
ठीक है, अभी वो कैसे क्रिएट कर रही है वो कॉन्सेप्ट भी हमारे पास आगे आएगा, ठीक है, उनको भी हम क्लियर करेंगे। तो फिलहाल जो था क्या था आज, displacement current और मैक्सवेल की चार इक्वेशन। अब कुछ बातें, अच्छा ये सारी बातें काफी हद तक एनसीईआरटी में दे रखी है, ठीक है। क्या बोल रही है एनसीईआरटी या हमको क्या बताना पता चलना चाहिए, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रेडिक्शन, आखिरकार इन सब बातों से फायदा क्या मिला, बेवजह कर रहे हैं क्या? नहीं, क्या निकला सबसे बड़ा अनुमान, क्या निकला मैक्सवेल की इक्वेशन से? सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट प्रेडिक्शन मैक्सवेल की इक्वेशन से यह निकला कि EM waves एग्जिस्ट करती हैं। हमको यह समझ में आया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जिसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड होती है वो एग्जिस्ट करती हैं, जो time varying electric and magnetic field की बनी होती है, यानी कि इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड की बनी होती है। फिर और क्या पता चला, स्पीड ऑफ वेव्स लाइट की स्पीड के काफी क्लोज निकली। एक्सपेरिमेंट हुआ, यहाँ अपने सब्जेक्ट में नहीं है, समझने की कोई बात है कि एक्सपेरिमेंट किया गया और ईएम वेव की रफ्तार लाइट की रफ्तार के काफी क्लोज निकली, जिससे यह कंक्लूजन निकाला गया कि लाइट EM waves की बनी होती है। जब इसकी रफ्तार, लाइट की रफ्तार ईएम वेव की बराबर है, मतलब लाइट की रफ्तार अलग निकाल चुके थे हम लोग, इतनी तेज चलती है, ईएम वेव अलग खोजी गई। अब दोनों को समझा जा रहा है, अच्छा लाइट कुछ और नहीं है, EM waves ही हैं। बात समझ में आ रही है। Hertz experimentally proved the existence of EM waves in 1885। ये सारी बातें थ्योरेटिकल चल रही थी, हर्ट्ज ने इसको प्रूव कर दिया। और टेक्नोलॉजी देखो, फिजिक्स है तो टेक्नोलॉजी है of EM wave done by Marconi first time. पहली बार मार्कोनी जो थे, ठीक है ना, उन्होंने पहली बार क्या किया, इसको इस्तेमाल किया, एक जगह से दूसरी जगह वेव को ट्रांसमिट किया, रिसीव किया, सेंड किया और रिसीव किया। इस तरीके से धीरे धीरे हमारी ये टेक्नोलॉजी में चीजें बढ़ते लगी। ये जो चीजें हैं बच्चों, ये सिर्फ नॉलेज के लिए हैं, पढ़ने में बड़ा मजा आता है। तो जो मेन चीज हमको समझनी थी वो थी displacement current और मैक्सवेल की चार इक्वेशन। तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगता है बच्चों को जब बच्चे पहली बार पढ़ते हैं। मैं फिर बता दे रहा हूं, स्टार्टिंग में जब मैं बता रहा था, पढ़ा रहा था मैं, अगर वो कॉन्सेप्ट उतर चुके हैं जो मैं फोर्थ और सिक्स चैप्टर से कोरिलेट कर रहा था, तो उनको पहले थोड़ा सा रिवाइज कर लो। पूरा चैप्टर नहीं पढ़ना, केवल उस पॉइंट को देख लो, अच्छा ऐसा था, रिवाइज आ जाएगा। उसको सामने रख के देखो, फिर ये कॉन्सेप्ट एकदम बहुत जल्दी दिमाग में सेट हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? ठीक है, कुछ क्वेश्चंस हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में या फिर चैप्टर के एंड में, जैसा भी होगा। कुछ इंपॉर्टेंट बोर्ड के और जो neet वाले जो क्वेश्चंस वगैरह हैं उनको हम तब देख लेंगे एक साथ। तो इस चैप्टर को अच्छे से यहाँ से पढ़ना स्टार्ट करो, रिवाइज करना स्टार्ट करो और रिवीजन करते रहना बच्चों। रिवीजन ही सिलेक्शन है, रिवीजन ही सिलेक्शन दिलाता है। क्लियर है बातें? All the best.